और लखनव से बड़ी खबर सामने आ रही है बागियों की घर वापसी कराएगी बीजेपी पार्टी विरोधी गती वीदियो में हुई थी कारवाई पांच हजार कारेकरताओं को किया था निश्कासित निश्कासित प्रदेश कार्याले में करवाई जाएगी घर वापसी पहले चरण में अवध क्षेत्र के बागियों को घर वापसी कराई जाएगी बीजेपी प्रदेश कार्याले में बारा बजे दिलाए जाएगी सदस्यता तो बीजेपी में जो बागी सदस्य रहे हैं उनको एक बार फिर से पार्टी में शामिल किया जा सकता है बारा बजे से इन्हें सदस्यता दिलाए जाएगी पहले चलन में अवज शेत्र के बागीों को पार्टी में शामिल किया जा सकता है बीजेपी अपने बागी नेताओं की घर वापसी कराने जा रही है तो लखनों से आपके साथ ख़बर साज़ा कर रहे हैं पार्टी विरोधी गति वीदियों में इन्हें निश्कासत किया गया था और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के साथ लखनों से लाइब जूर गया है प्रियम पाठ्छक प्रियम इतने बड़ी संख्या में जो है कारेकरताओं की घर वापसी कराई जा रही है क्या संकेत देती है पिल्कुल देखिए दोजार चौबिस का लोगसभा का चुनाओ है और ऐसे में सभी राज़ेतिक दल अपने अपने समेकरणों को और अपने अपने लूप होल्स को कई ना कई मजबूत करने में लगे हुए हैं परियर सायथ उसी का नतीज़ा है काई सकते हैं या उसी से प्रयरीत आज प्रया आज का जो कारकर्म kayak Woods Trung के तब से रखा कि लोगी शुनाओं को देखते हुए बजेपी कहीं पर भी कोई करूर कसद नहीं शूड़ना चाहा रही है बजेपी चाहा रही कि सभी जो उसके पूर्व के कार करता रहे हैं तो कहीं बजेपी क्यों तुच्थी चाहा रही है निया जो प़र्टी को संपर्ग स्थापित किया गया और उन सभी लोगों ने वापस पार्टी को जोईन करने की अपनी इच्छा जो है वो जताई और अब इसको ध्यान में रखते हुए पार्टी ने फैसला किया कि उनकी सभी की घरवाथी जो है वो कराई जाएगी और एक बार फिर सब एक साथ मि फिर से जो है उच्छिणावी मैदान में उतरेंगे तो कहीं न कहीं के सकते हैं बीजेपीर 2024 के मैदान को लगातार और मजबूत करने में लगी हुए अपनी दावेदारी को मजबूत करने में लगी है और इसलिए वो हर तरीके की पहल कर रही है दूसरी पार्टी के करा कर पार्टी कहीं न कहीं दोजार चौबिस की रहा को थोड़ा सासान बनाने की कोशिस करेगी और अपनी जो सेना है उसको मजबूत करने की कोशिस कह सकते हैं वो बीजेपी करती भी नजर आ रही है इसलिए आज ये कारकरम रखा गया है अपसे मैश कुर्देर में पार्ट घर वापसी के लिए जो है अवद को फोकस किया गया है राम मंदिर की सौगार देकर बीजेपी ने अवद को पहले ही साधने की कोशिश कर लिया और अब अवद के बागी जो नेता रहे हैं उनको घर वापसी को लेकर किस तरह से देखा जा रहा है देखिए जायर सी बात है पाटी के वाल आइसा नहीं कि अवद छेतर हो बुन्देल खंड हो पुरवांचल हो पश्शिम हो सभी जगहां पर पाटी की नजर है हर एक सीट को लेकर विशलेशन किया जा रहा है हर एक सीट को लेकर मंधन किया गया है हर इस्तर पर जिले इस्तर पर मंडल इस्तर पर प्रदेस इस्तर पर सभी जगा पर एक एक सीट की समुझा की गई है कि पार्टी के वहाँ पर कैसेती है कौन से उसके नेता कार करता वहाँ पर जो है वो उनकी पकड़ अच्छी है जिनकी दावेदारी वहाँ पर अच्छी है तो उन सभी चीजों को बकाइदा पुरा अध्यन किया गया है, सर्वे किया गया है और उसके बाद ये पुरी रंडीती बनाए के ये तो सुरवाती चरणबद में अगर बात की जाए तो सबसे पहले अवज छेतर है जिसका बीजेपी ने ध्यान लगा है और उसके चलते अव जहाँ पर जैसे समिकरण बनने है जहाँ पर जैसी पार्टी को जरुवत महसूस हो रही है उसके लिहाज से पार्टी जो है वहाँ पर कारे कर रही है उस जापसे रंडीती बना रही है तो फिलाल अभी अवज छेत को देखते हुए पार्टी ने रंडीती बनाई है और उस और गुरु नानक देव की जैनती पर मुख्य मंत्री योग्या दिते नात लाइव है क्या कुछ कह रहें चलिए आपको सुनवाते हैं पावित्रा गुरुभरत साहिए के सामने और आगे हमारा स्वाग है कि परतार साहिए कुरुभार के दिर्वान के उप्रांद हम सब के सामने एक नहीं प्रेड़ा प्रभान मुंत्री मोदी जी ने प्रस्तुत की है मंताले साहब में जंग लेने के बाद उन्होंने बच्पन से ही चोकि एक विब्यकों से उप्रोप थे सामाने ग्रेस्टी किया जाए उन्होंने साधना में लोग कल्यार में साधु सेवा में अपना जीवन सहर भी किया और उनके साधना की परणिती थी केटोर भक्ति के संचार का करेक्रम उन्होंने जो प्रारंब किया वह सित्व गुर्वों की और इस सित्व कंथ की स्थापना का माध्यम भी बनता गया एक पक्स साधना का है 32 के माध्यम से साधना का पक्स और दूसरा पक्स जो नो कल्यान के माध्यम से राश्ट कल्यान का मार को प्रस्तुत करना अब याद करिए भक्ति के माध्यम से भी व्यापक जन जाग्रण के कारेक्रम के माध्यम से हम रास्तिय चेता को जाबरू कर सकते हैं पुरी निर्वत्ता के साथ उस काल खंड में बागर के अत्याचारों के खिलाब आवाज बुलंद कर सकते हैं तो गुरु मानक देल जी भी उस काल खंड में करके दिखाया जाकि पाति के बंदनों से मुक्तर है किसी भी प्रकार की संकिर्टा से मुक्तर है करके इंकारे कर सके यह पेंड़ा भी गुरु मानक देल जी ने उस समय हमें दी और जिद्व्य परोशे प्रोप कि शुरूप में थे यहां तो हम सब के सामने मत्ता की वा घट्टा भी सामने आती है जब यह जाते हैं वहां के प्रोट्र मस्जित में जब आराम करने होते हैं और वहां का मौनी इस बारे में पहता है कि आपने पैर उधर क्यों कर रखे हैं जहां मदिना की ओर क्यों कर रखे हैं तो हमने कहा कि भी मज़ेत बताओ जहां इश्वर का अंसर नहीं है मेरे पैर उधर कर दो देखा कि जहां गुरू नानगोजी के पैर और करता है उधरी उनको मभीना उधर देता है और तब नहींने कहा एकी इश्वर सरवक्त प्यादत है एक उंकार की बात नहींने की हो ज़िए गेना साधना के कितने गूर रहस्यों से भरा पड़ा है इस सिर्क पंथ किसे से छुपाड़ा नहीं है गुरू मानग देवजी ने उस तरंपरा को जिस मजबूती के साथ आगे बढ़ाया वहां साधना से भक्ति की प्रकास्टा को पार करते वे आगे बढ़ते वे प्यापत धर्म जागण के कारिक्रम के साथ चुड़ते वे आने वाले समय में देश और धर्मों की रक्सा करने के लिए जिस रूप में करिक्रम आगे रहे यहाँ गुरुतेक बहतुर जी और गुरु गोविंद सिंजी माहराज और उनके चार साथ जादों के बलदान के साथ साथ हजारों सिप्कों के देश और धर्म के बलदान के पथा देश के लिए एक नई सक्ति देती है एक नई प्रणा प्रणा करती है यह हमारा सुभग है कि उनीस नौंबर को हमें इस लखनों में खालसा चौक की इस थापना का सुभग्य प्राप्त हुआ खालसा चौक एक किरण खालसा इक बंज नहीं देश और घर्मगी रक्षा करने के लिए गुरु किरपा से निकला रहा है ऐसा तेज है प्रकास पुंज है जिसमें दिप्रीव प्रस्तियों में विदेशी पाक्तों को चौकने के लिए मज़ूर किया था खालसा अपंथ की इस्ताप्ला मुगल संतलत की पतन का कारण भी बनता है और आपने देखा होगा धेरे धेरे करके जो मुगल कभी भारत के इंदर चाये ले थे सिक्ष तो आज पुरी दुनिया के अंदर चाया हुआ है जहां कहीं देखो आपको सिक्ष मुल जाएंगे लेकिन और मुगल सत्ता कहां चली गई कोई पूस्तावी नहीं है क्योंकि यह सच का रास्ता था अफर्म का रास्ता था भूर्ब में सिंची मराज में उनके 4-4-7 जागों में क्या उम्र थी ये उम्र जो खेलने की होती है और सुम्र में सर्विंद के लिए बेश और धर्म के लिए और समयरे को रांचे उनको जुपाने का प्रियास करना था एक बार किवल इसलाम स्विकार कर लो लेकिन उनके दो छोटे पुत्रों ने का नहीं जिन्दा दिवाल पे चिन्वा लिये गए दो पुत्रों ने साथ जादा अजीद सिंग साथ जादा जुजार सिंग है यो तो लड़ते हैं बीर्गती को काथ तकी लेकिन दुस्मन के सामने कहीं चुके नहीं और यह हमारा सभग्य है जो वर्सों से मांग थी वर्सों से दस्कों से मांग होती रही थी कि साथ जादा दिवस के रूप में इस दिवस को मनाये जाना चाहिए प्रधान मुंत्री मोदी जी ने 26 दिसंबर की तिथी को साथ ज़्यादा बाल दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया और हम लोग इस कारिक्रम को बड़े दूम दाम के साथ मना करके एक नई पेड़ना प्राप्त करते हैं बहुत बहुत नहीं ये पेड़ना युगों युगों तक आने वाली पेड़ी के लिए एक नेया उर्चा का स्वोग बनता है। और ये दरा सवाग है। गुरु नामनक देजी के 50 fract vast पर्व के कारिक्रम को फिर्दन यात्रा का सवभाग मुख्यमंत्री आवास में में मिला। 2020 और 2021 के साफ ज़्यादा दिवस के कारिक्रम को मुख्यमुत्री आवास में करने का उसर प्राक्वा और 2022 में यह राष्टी अस्तर का एक कारिक्रम बन गया है यह पाकत होती है सच्चे संकल्ब के साथ जो हम आगे बढ़ते हैं वे संकल्ब ऐसे ही पूरे होते हैं जो लखनों से निकली वी आवास थी वह आवाज राष्ट ब्यापी आवाज बन गई यह हम लोगों ने अपने इध्यास को अपनी परंप्रा को अपनी विरासत को अपनी गुरु परंप्रा के प्रती कृटगिता ग्यापित की है कि और खालसा पंध के लिए गुरूं का बलदान नहीं था बलदान हिंदस्तान को बचाने के लिए था देश और धर्म को बचाने के लिए था उसकाल खंड में जब बड़े-बड़े राजे महराजे और मगल सत्ताओं के सामने जुख करके अधिन्ता स्विकार कर रहे थे और जिस परंप्रा में इस प्रकार का ज़ौरुपन हो उसको दुनिया की कोई ताकत चुखा नहीं सकती है और आज की इस वसर पर गुरुनानद देजी का प्रकास पर्वव जो 554 प्रकास पर्वव है यह हम सब के लिए एक नहीं प्रकास है और मैं आज आप सब को इस बात के लिए अस्वस्त करने के लिए है आया हूँ कि हम सब मिलतर के अपने इध्यास से प्रके लिए इध्यास के इन पुरूर और काले छ़ों से भी हम कुछ पेना ले जिन्होंने अत्याचार और भरवर्ता की सारी प्राकाश्टा को पूरा कर दिया था किस प्रकार से अत्याचार होई थी किस प्रकार की निर्वमता ढ़ाई गई थी लेकिन उन सब से मुक्त रहते वे आज हम सब एक स्वतंत्र धारत में जिस पूरी मश्बूती के साथ रहे करके अपने देश के लिए कार्य कर रहे हैं यह गुरुव के प्रती सिकु गुरुव के प्रती हम सब की एक बनंबर सल्थान जली भी है क्योंकि उनकी किरपा से उनके त्याग और बर्दान से जो निउपड़ी वहा हम सब को चुनोतियों से जूजने के लिए द्रंतर प्रेवित करती रही आगे बढ़ाती रही आज उसी का प्रिणाम है कि हम सब पुरी मजबूती के साथ कारे कर रहे हैं भायू बेनो गुरु नानत देव जी की द्वारा रखी गई इस निउपड़ी प्रदान करने करना हर सिक्ष का और हर भारतिय का दाहित तो है हम द्रंतर इस पर कारे करें जो भी उनकी सिक्षाये हैं उसका अंता करण से पालन करें तब है हमारी प्रगती होगी इसी में राष्ट की संब्रदी भी होगी और आजके सौसर पर इसी पेना को गहन करने के लिए मैं आस्याना गुरुद्वारे में आया हूँ मैं एक बार फिर से आप सब को कोट कोटी बधाई देता हूँ प्रकास दरों के अपनी सुपकामनाई देता हूँ और विस्वास बख्त करता हूँ कि गुरु नानद देवजी की भक्ती और उनकी साधना हम सब की सक्ति का राष्ट की संब्रदी का कारण बनेगा आप सब के परते मेरी सुपकामनाई बोले सूर निहान और बुलिटिन में फिलाल के लिए बस इतना ही खबरों के लिए बने रही इंडिया वोईस के साथ